अयोध्या में राम मंदिर के पुजारियों ने महाकाव्य रामायण और महाभारत को स्कूली पुस्तकों में शामिल करने की NCERT पैनल की सिफारिश का स्वागत किया है। पुजारियों ने कहा कि अतीत में कुछ सरकारों ने इन महाकाव्यों को पाठ्यक्रम से हटा दिया था। आइए जानते हैं इस विचार पर आचार्य सत्येंद्र दास ने क्या कहा।
ये बहुत ही अच्छा सुझाव आया है जो कि इतिहास में चूँकि पहले रामायण और महाभारत को पढ़ाई जाती थी, लेकिन आज की आज की डेट पर इसे जो है कुछ कथाकथित सरकारों ने इसे निकाल दिया था सिलेबस से। लेकिन ये जो महाभारत, रामायण या रहीम के दोहे, कबीर के दोहे, ये सब जब पढ़ाए जाएँगे तो बच्चों को अपने इतिहास और अपनी संस्कृति को ज्ञान होगा और जो हमारी संस्कृतियों से आने वाली जो पीढ़ियाँ दूर जा रही थी, कम से कम उन्हें ज्ञान होने लगेगा और अपने आराध्य के प्रति और अपने इतिहास के प्रति उन्हें पूर्ण जानकारी मिलने लगेगी।
NCERT का यह सुझाव बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर है, बहुत ही यह आदरणीय है, क्योंकि जब तक हमारी जो संस्कृति है कि महाभारत में है कि रामायण में क्या है, इसको स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाएगा तब तक उसका ज्ञान किसी को नहीं होता है। कुछ लोग रामायण पढ़ते हैं, लेकिन जब स्कूल के माध्यम से पढ़ाया जाएगा तो उनको अर्थ भी बताया जाएगा कि यह है रामायण और रामायण का ये अर्थ है, उनकी चौपाइयों के अर्थ है, चौपाई किसको कहते हैं, छंद किसको कहते हैं, दोहा किसको कहते हैं, इसका ज्ञान होगा।
NCERT पैनल का सुझाव बहुत सुंदर है, स्वागत योग्य है, क्योंकि बयासी के दशक में पाठ्यक्रम में कक्षा पाँच की पुस्तकों में मैंने स्वयं रामचरितमानस के कुछ अंश थे, कुछ महाभारत के अंश हुआ करते थे जो हम लोग पढ़ा करते थे। लेकिन कालांतर में कुछ काल में कुछ सरकारों ने इस पर पुरजोर विरोध किया और सारे हमारे जो रामचरितमानस, भारत महाभारत, भागवत के पाठ्यक्रम थे उसको निकाल करके बाहर कर दिया। लेकिन एनसीआरसी का ये जो सुझाव है स्वागत योग्य है।
पिछले साल गठित सात सदस्यीय समिति ने सामाजिक विज्ञान पर कई सिफारिशें दी थी, जो नई NCERT पुस्तकों की नींव रखने के लिए महत्वपूर्ण निर्देशात्मक दस्तावेज है। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने अभी तक इन सिफारिशों पर कोई फैसला नहीं लिया है। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएँ।